जवाब दो भाई, वेंदा सूरज एस पूट आउट जब सूरज को बचा दिया गया? सर यह थो सही है मिश्टे गहां है अग जी कौन बोल रहा है? हलो सर तो सही है मिश्टे गहां है, यह थो सही है इसमें क्या मिस्टे गहां? सब्सक्राइब को समझा ना कि इसी तरह को लोगोंको ना क्यूंके लोग तो उसमें इसमें किसी चीज में गुस्ते इसको मना उपर उपर से सम्झा दया ग्या होगा किया आ था शर्ज को पुझा दिया जाएगा जो पुझा दिया जाएगा अच्छा ि जी ओडिया बिन काव जिसको के आपके मुहम्जनक ही तना बड़ा नाम दिया को हिरु कर दूनिया है का सबचे बड़ा इस्लामिक स्कॉलर रहे है आपके मुहम्मद ने एक दफ़ा बैठा हुआ था, सही मुस्लम की अधीस में आता है, कि अवए को वाज दी, अवए को का, या, अवए ने का, या मुहम्मद, क्या लग्ला ने मेरे बार मताया है, उसने का, हाँ, नाउम, तो अवए की आँखों में आशू आ गए, वो बंदा कहता है, कि लोग बजारों में चल रहे होंगे, कि अचानक सूरज बुझा दिया जाएगा, क्या आप इस बात को सैंटिफिकली मानते हैं, कि अचानक सूरज बंद हो जाए, और लोग बजारों में चल रहे होंगे, सूटमज एक अलेक्टरिटिटिटी से जलने वला पलब है कि अचानक बंद हो जाएगा यहां उसके अंदर गैसे ठाथा करके जल रही है और उसको आग की तरह भड़काई वी है और उन गैसे को बंद होने में सालों साल मिलियन्स ओफ येर्द लागी जाएंगे या बताने ये भी हो सकते हैं आपकी बात भी सई हो सकता है तो पिर अद्य खूटा मोहममd जुटा प्योंकि मुहममद ने उबय को का था और मोहममद ने तौमम उम्मत को का था है उबय के बारे में अभए बिंक आप तो आधम भाई अधम भाई अजी तो मैं एक लिंक देरा हूं पॉलिंग यह जरा आप खुले आपको दिखाता है तफसीर नहीं चाहिए तफसीर होना चाहिए आपको दिखाता है तफसीर क्या गहता है छे चे बंदे बैठे वो पांच पांच सोरी और बात नहीं करने हा रही पांच को यह पांचों जो है ना चैट में चले जाते हैं और स्ट्रीम कदम होती है कि लिकला हैं सवेर से लेगर रात तक लगे रहते हो यह देखो हजरत अबैए बिन काब फरमाते हैं कि आमत से पहले छे निशानिया होंगी लोग अपने बजारों में होंगे कि अचानक सूरज की रोज़नी जाती रहेगी फिर ना कहां सितारे तूट कर गिरने लगेंगे लोग जी सितारे तूट कर असमान पे गिरने लगेंगे सितारे जो के जमीन से बहुत बड़े है जो के जमीन से इतने बड़े है जिसकी इंता कोई नहीं कि जमीन एक सितारे पे गिर सकती है आपके अबैब इन काब कहते हैं कि सितारे जमीन पर गिरने लगेंगे सितारे ना हो गए कंकड़िया हो गई जो जमीन पर गिरने लगेंगे लेदी लोग अपने बजारां में अचानक सुरजी रोजी जाती ने पिर ना कहा सितारे तूट तूट कर गिरने लगेंगे पिर अचानक पहार जमीन पर गिरेंगे और जमीन जोड़ जोड़ से जटके लेने लगेगी और बेतरा हिलने लगेगी पहार हवाओं में एरो प्लेन की तरह उरना शुरू हो जाएंगे सितारे जमीन पर गिरना शुरू हो ले हजरत क्या बोलते हैं आप ठीक है अब का आप कई बात लेते हैं आदम ने जमीन पर गिरेगा ठीक है इस पेस का इर्थ यह हमारा दर्टी जो है वह कहां पर स्पेस का अंदर है ना जी तो थोटके गिरेगा तो थोड़ा इस पेस वह धर्टी पर गिरा तो उधर क्या होगा क्यों ने गिर सकता आपका इसाथ से यार मुझे बताओ एक बात एक बाद बाद चुटी सी एक बाद बताओ आपको पता है कि जो सितारा जो नीरस्थ हमारे करीब हिप्त्रीन सितारा certains का नाम सूर्ज है असल में वह सकतार ही है आप मुझे बताओ यह जमीन से कितना उस बड़ा जमीन से तो बहुत बड़ा है जमीन से बहुत बड़ा है अब मुझे बताओ बड़ी चीज चोटी पे गिरती है या चोटी चीज बड़ाइब किल रहा है नुप-टा कर रहे हैं अब ये बड़ा बोल आप तोड़ के एक छोटा बोल का अंदर दाल सकते हो आप बिलकुल सर आपको बाद बिलकुल सत्ते कह रहें लेकिन मैं आपको समझानी कोश्च कर उसको समझ लें कि जड़ा अच्छा होगा आप सूरज की मिसाल जमीन के साथ ऐसे ले सकते हैं कि एक ची सथार जो आप देख रहें हैं गळाचे ऑफिर सूरज करे किट अब तक प्तक्तहि introduction हिए पड़े और फिर मेरे पास आईए सटार अर्वार अरे भी आपर अपर साइंस की एपीचिटी पुड़ाओं तुम्हें साइस की एपीचिटी पुड़ाओं अब बात यह है कि जमीन एक चीन्टी की तरह है और सितारे हाथी की तरह हाथी यों या आप everything स्कूझ यो साथवी सेंच्टरी के अरेबिया में इस टेव की बाते चल सकती ती आज नहीं चल सकती यह देखो सूरज बे नूर हो जाता रहेगा उंदा करके लपेड़ के जमीन पर फैंक दिया जाएगा अलो जी सूरज को उल्टा करेगा अल्ला एक goal object को उल्टा करेगा साला goal object कैसे उल्टा होता है मुझे नहीं आज तक समय लग सकी लेकिन अल्ला को पता है जमीन पर उल्टा करके फैंके जाएगा इबने अबास फ़्माते है चुप कर बे चुप कर वे सूरज, चांद और सितारों को लपेड़ कर बेनूर करके समुन्दरों में डाल दिया जाएगा और फिर मगरबी हमाई चलेंगी अमेजन करो आपके जो स्कॉलर अबन अबास मुहम्मद का अपना कजन है उसके मताबिक सूरज और सितारे इतने चोटे हैं, इतने चोटे हैं, इतने चोटे हैं कि वो सारे के सारे बेनूर करके समुन्दर के अंदर गिरादिये जाएंगे यह आपके स्कॉलर्स है, यह मुहम्मद का कजन है जो बोल रहा है, इबन अबास मुहम्मद का अपना सब्सक्राइब बात करें यार मैं चला जाता हूं अभी बात करें डिवेट और रही है करना बात ता बोलने तो दो भाई आप उदर रेडियो के जैसे आभी बोले जा रहा हम सिर्फ सुनके जा रहे हैं अगर तो यह कहीं कर रहे हैं जो इन्होंना बताया क्या होगा सूरज को यह करके जमीन में डाला जाएगा ठीक है यही बात है आपका तो सूरज का अंदर क्या है अब धरती है तो बड़ा धरती है दरती में कितना खाली जगा है तो उदर ने डाल सकते हैं आप आप सिर्व इतना बड़ा चांद है इतना बड़ा सूरज है त प्रिग्षाव गार्ट प्रिए चान्द को भी चोटा करतें डालने के लिए इदर चोटा करने की अल्ला अल्ला कुछ भी कर सकता है यह अधर तो अल्ला तमाम सितारों को पकड़ेगा जो के अधर नहीं लिका है आदम बढ़े नेर सारे सारे ठीक है इदर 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 तो देड़ सारी सितार है ना स्टार्ज है ना फुरूलर में तो अल्ला सितारों को बगड़ेगा पहले उनकी उनकी आग को बुझाएगा फिर उसके बाद उनको छोटा करेगा और फिर वो समंदर में डाल देगा आपने जो आयत दिया था वश्यम्सू तो आप उदर से शुरू किया था आपको याद होगा तो जी मैं उदर से शुरू किया था फिर आपने मुझे आर्टिकल दिया था मैंने का मैं आर्टिकल नहीं पढ़ता हूं आर्टिकल नहीं पढ़ता हूं मैं तफसीर दिया था आप आप खोलिये तफसीर मैंने जो इसम आपके पास इबने कसीर की जिसको आपके टाक्टर जाकित नलायक ने बोला है कि इबने कसीर इस दा बेस्ट तफसीर इन दा तफसीर ये देगे जाज़िए इदे इद एक इस इनको नका मैं नुन का वाला नहीं बोल रहा हूँ आदम बै आप भाग रहे हो जयर कितना दिर तक भागयागा है ref झाल गार जा सुब्सतली सार कन नचा कुनि का बब congressional नहीं का अभाई लोग विए कछते हैं स्टूपेरिटी की नित हाब इसने का के मुगे तफसीर ही चाहिए और इबने कसीर की चाहिए मैंने इबन-e-कसीर की ही तफसीर खोली वी है, लेकिन प्राबलम यह है कि इडियोट्स हैव दा एक्सेस टू इंग्लिश तफसीर और इंग्लिश तफसीर में इबन-e-कसीर को 20% से जदा ट्रांसलेट नहीं किया गया वा, नहीं किया वा, और इवन उर्दू में भी 100% ट्रा बाकी चीज़ें अर्बी में जाके ही देखनी बढ़ती हैं, इसलिए इसको समझ ही नहीं है कि इबन-e-कसीर अंग्रेजी वली से चाहिए, मेरे पास अंग्रेजी वली भी है, आईए वो पढ़ते हैं थोड़ा सा उसका शायबा लेते हैं, फिर वापस यहां पे आएंगे, मैं आपको दिखा हूँ, कि इबन-e-कसीर अंग्रेजी में इन्होंने कितनी कम ट्रांसलेशन की विए इसी चीज़ की, और आप लोगों को समय लेगेगा कि कितनी बड़ी डिसेप्शन है ये, इसलाम इस डिसेप्शन, और इसलाम के स्कॉलर्स जो हैं, वो जहदनम में 90% स इसमान सूरज को भुजा दिया जाएगा, रिपोर्टिट फ्रम इबन-e-अबास, इट विल गो वे, बस, वो चला जाएगा, हाला कि अभी हमने पढ़ा, इबन-e-अबास ने काया कि सूरज चांद और सितारों को भुजा के समूंदर में फैंक दिया जाएगा, यहां पर इबन-e-अबास ने का, इट विल गो वे, पूरी की पूरी ट्रासलेशन ही नहीं करते, यहालत है इन लोगों की, इट विल गो वे, मैं आपको दिखा रहा हूँ, इबन-e-अबास कहते है, सूरज चांद सितारों को बुजा के समूंदर में गिरा दिया जाएगा, अंग्र ट्रासलेशन सही नहीं करते, यहालिटी ऑफ इसलामिक स्कॉलर्स, हाँ जी, हजरात, दो बंदे दो भाग गए है, कोई और बंदा बात करना चाहेगा, तीसरा बंदा भी भाग गया है, और कोई, दो बंदे रहे हैं, हाँ जी, इसे कहते हैं, एडम सीकर की कुरानिक तफसी कीरी चपेड के पांच बंदे आए हैं, और तीन बंदे भाग गए हैं, आते ही, क्योंकि उन्हें पता लागा, यह क्या खोल दिया इसने, आते ही, वल्ला हभी भी, दो अजार तीन सो चालिस लोग देख रहे हैं, एक और बंदा भाग गया, अब खाली रहे हैं, एक ही कासी इंटरेट से नी जलता, मिस्टर इसलाम वर्सिस एथियस्ट, जी जनाब, दुबाला वापस आए हैं, आप, हलो, हाँ जी, हलो, यह आप से एक साहँ, हाँ जी, इसलाम वर्सिस एथियस्ट, बोली यह, लाइफ चैड में तो आप कमाल बोलते हैं, आँ स्वारी, चैड प्रफ़ेंगे था, वो बोलते हैं, अजी, जुनाई देरा, बोले, बोले, अलाद आला है, जो चाहे कर सकता है, अलाद आला एर्थ को प्लाकोल बना देगा, एर्थे ना सूरज में नहीं जाएगा, सूरज एर्थ में आएगा, भाई, यार इसलाम वर्सिस एथियस्ट, ज आप स्ट्रीम के कमेंट में जाते हो, आर्टिकल्स की डेडर पेज की कटिंग्स डालते हो, लेफ्ट राइट करते हो, इस वकत आपकी हुचत ये है सिर्फ, इस इस यूर आर्गिमेंट, इस इस यूर आर्गिमेंट, इस इस यूर आर्गिमेंट, मैं दिखाना जाता हूं, कि इस बंदे का brain क्या है ये बंदा finally हमारे साथ live आया है and listen to his argument ये इसका argument है Allah जो चाहे कर सकता है मैं ये समझाने की कोशी कर रहा हूं कि सूरज को चांद को और सितारों को अल्ला जमीन पे फैंकेगा और जमीन एक चूंटी की तरह है और सूरज एक हाथी की तरह है हम बाकिस सितारों को साइड बे भी करते है सिरफ एक हाथी जो है वो चूंटी पे नहीं गिर सकता चाहे उसके टुक्रे क्यों ना कर लिया जाए तो भाईजन आपका आंसर ये अल्ला जो चाहे कर सकता है इस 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 और आंसर जी जी चूंटी के उपर हाथी पैर रख सकता है जी पैर रखता है लेकिन हाथी के टुक्रे टुक्रे करके चूंटी पे नहीं गिराए जा सकते चूंटी पहले ही टुक्रे में भसम हो जाएगी खतम हो जाएगी, बरबाद हो जाएगी, उसका कचूमबर निकल जाएगा, टुकरे टुकरे हो जाएगे, पहले टुकरे के बाद उसके पाद दूसरा टुकरा चुंटी पे नहीं गिरेगा, वो पिछले टुकरे पे ही गिरेगा, हाथी के ओपर ही गिरेगा, तो प्राब्लम कि वीच मैए में सब् стор कि तूपानी पैसे चापनी नहीं एक तुरां टूए तका यह जब भी बात करता है तो यह लिए अरवी में नहीं पता आगंड जो आप से खरों टारे केतना थे आपके आपके सब्सक्राइब कि आपने खराब की है शोर अना शुरू हो गया है कि मैं वालियम कम करते हैं आपको शोर कम वालियम कम ना करें अब सही है तार को हिलाए मत जी बोलिए दो रुपए का हेड़फुन लिया वे आपने दो चार रुपए का लिलेते तो सही रहता अच्छा भाई बात सुने इसलाम वर्सिस यह ततनी बड़ी आपने जिन बनाई भी यह भाई आपको दो टगे की अगल नहीं है कि कभी भी सूरज चांद से तारे जमीन च चली गई तो फड़क कर तबाओ पर बादर स्फना हो जाएगा फड़क कर टीमेन अघर भी मैंने बताया है न आपको लैक लडक वल वनेका प्रवज़ में और आजाएगा कि जमीन सुरज के अन्दर पर देरा जाएगा लेकिन अल्ला तो कह रहा है सूरज जमीन पर गिरेगा तो सुरज गे किस्चे चले आईगा न आशा बलैकोल बनेगा फिस वुरुच बलाइक होल में जाएगा वाहे 3 जाये जा झाएगा जाएगा, तो वो एक उर्णज जा जाएगा, तो वो एक हजार टाइम्स अपने टोटल वेट से छोटा हो जाएगा, फिर उसके बाद लाओ उसको जमीन पे गिराएगा, तो यह यह एक अंग्रेजी की फिलम आई थी, तुकुडे तुकुडे करके जमिन पे गिराएगा आई मॉमी आई शरंक माई किड्स तो वो अल्ला मिया वो मुवी पूरी करेगा कि हुमन्ज आई शरंक यॉर सन है यह समझ में आप जम मुवी पूलए मैं नहीं देखा वो मुवी यह सम Zum V-क नाम क्या दर भाशला मं गृवश सब्सक्팅र के जिए नदर डिस्नी के एक मॉवी आई थी हनी आई श्रंक माई के यॉसनेâu k standar एक मशीन मनाई थी जिस मशीन के साथ वो बच्चे जो है ना वो उसके छोटे हो जाते हैं चोटे छोटे बच्चे हो जाते हैं तो वो आप बता रहे हैं मुझे कि वो जो 1989 में डिसनी ने मूवी बताई थी वो वली मशीन Allamia create करेगा और उसका नाम है black hole और सूरज को उस मशीन black hole करने डालेगा सूरज को शरिंग करेगा, सितारों को उसके डालेगा उसको शरिंग करेगा, बाइदे में सितारों को millions of light years का travel करना पड़ेगा, क्योंकि सितारे millions and millions of light years दूर है वो उन लाइटियर्स दूर सितारों को लाइट से भी ज्यादा तेस स्पीड में से ले के आएगा उस मशीन के अंदर से श्रंक करेगा चोटा चोटा करेगा और फिर जमीन के वर फैकेगा एम आई करेक्ट इन सेंग डाइट भै छोटेर frיה総स जड़ी जुक करें हुए है भाई मैं वह सिनमा नहीं देखा है भाई मैं प्लाक होल जी वाईट और वब्लाय खूल जमीन के अंदर बने गाए बलैक होल जमीन के अंदर बनेगा जी आपने जो सवाल किया है तारे अच्छा इसलाम वस्ते देती है वाई मैं आपको एपाब बताओं अब मुझे अपने उपर रहम आ रहा है कि मैंने आपको इतनी इंपोर्टन्स कैसे दी कि मैंने आपके कुमेंट को अपनी कम्यूनिटी पोस्ट का जीना बनाया मुझे अपने उपर इस वकर जो है ना वो नफरत हो रही है कि मैं कैसे ऐसा कर सकता था मुझे आप से पहले बात करनी चाहिए थी फिर आपके कमेंट को इतनी वैलियू देनी चाहिए थी मैंने आपको तीन दफ़ा अपने चैनल की जीनत बनने की द हुआ कि हमें अपांग जाहिल बेवकूफ अंपर नामाकूल गवार इसलाम में जाहिए उसे बाहर नहीं जाहिए ठाल स्थीय वर वारत करें थे वो उसके पर डिबेट करेंगे आप नहीं सर मैं आप से नहीं करूंगा भी लaah भी मत अबस् nous त नहीं करूंगा तर में मेरे पास सर डिबेट करने के लिए सामने वले का intellectually capable होना बहुत जरूरी होता भाई मैं आपको force नहीं करूँगा मेरे से डिबेट हार गएगे तो मैं तुभी इसलाम को पूल करना ऐसा कुछ भी नहीं बोलूँगा मैं आपको नहीं सर डिबेट हारने के लिए भी आगे से बंदे का intellectually capable होना जरूरी होता सर आप ऐसा किजिए आप मेरे चैनल से निकलिए और दुबारा मेरे चैनल पर ना आईएगा ठीक है ठीक है मेरे भाई आप लीव स्टूडियो का परंदबाईए और कुमेंट्स में भी नदर ना आईएगा मुझे ठीक यू सो मच उफ्तोबा मिस्टर अफजल फ्रॉम एड़म जी जनाब बसल्मान है आप जी जनाब मसल्मान हो अब इसलाम तो नहीं छोड़ा आपने नई भाई छोड़ना चाहता हूँ छोड़ना चाहते हैं चार गहंटे बाद जोइन कीजेगा फिर हम छोड़ने वले लोगों के साथ बात करेंगे अभी हम उनसे बात करें जो इसलाम छोड़ना नहीं जाता है भाई मैं भी नहीं छोड़ना चाहता हूँ अभी तुमने का मैं चूड़ने जाता हूँ जूटे जूट के बोलते हो आप छोड़ना चाहता हूँ अभी नहीं चूड़ने जाता हूँ इन में से सची बात कौन सी है इस वे मैं तो एक बार सोचता हूँ छोड़ना चाहता हूँ फिर मैंने सोचा नहीं छोड़ना चाहता हूँ ओके तीन गंटे बाद जुड़ीएगा बाई-बाई मुझे इस वगत द्रा ताकत वर मुस्लमान चाहिए मिस्टर अमिर मुस्लमाने सरा हलो जी सर अलो तो किस तोपिक पर डिस्टरसन है आच सर क्यामत के दिन पर तो आपको इसमें क्या सब्सक्राइब तो आपको पीछे शोर बहुत है किया किसी देगा पंक्चर लगा रहे हैं या क्या कर रहे हैं अब अब आपको इस तनी आपकी आपकी पीछे वनों की वादा रही कुतों की गार्गीयों के होरन की साइक्रों की हर चीज की वादारी है मेरा मतलब है इस तरह से बात नहीं कर सकता हूं नहीं रुको में अभी साइड में लगाओ के तो बाकी जितों की वाद तो आएगी ना अपने आपको म्यूट करो किसी जगा पहुंचो जहां पर शोर कमो फिर बात करना आप में बस कोशने वारा हूं ठीक है म्यूट करो क्सब्स करते हैं तो अपने आपको अब तुस समद रहा है मैं तेरे को और कर दूंग तुमेरे से वाओं किस से कर रहा तुब्हें नहीं क्यों कि ए तुम्हें एड क्यों किया है सूर्च छोड़ा है सर ऐसा करें कि आईतल कुर्सी सना दे पहले पता लगे कि आप मुसल्मान है आईतल कुर्सी सनाए बाग गया यह दो नंबर मुसल्मान आ रहे हैं यार सीरियसली स्पीकिंग आई फील लाइक कि मैं किस दिन पंच करके आप ल मिस्टर दानिश अपना माईकर कैमरा कुनेक्टेट करें सर अगर आपने आईड होना है हैरी असलम साहब मुसल्मान है सरा मिस्टर हैरी असलम आप लाइव हैं इस वकद बोलिए मिस्टर हैरी फाइव फूर थ्री टू वन दानिश साहब मैं आपको आइड नहीं कर सकता क्योंकि आपका माईकर कैमरा कुनेक्टेट नहीं है मा aperture कैमरे को परमेशन दे in the meantime मुहमद किया नाम है घूरा महमद किया नाम है तमीम शा जी मुहमद तमीम शा क्या हो गए बहुक्या क्या लो bissजा कुर्आ का मज़ा कुणा ही तो इस शव्या में तूम हगै इसलम चोड़के कुरान का मज़ा हो जो किया हो गया QuRN का मज़ाद के नहीं ऊड़ा रहा है तु अंदा हो चुका है, तुझे न अब दिखा गी है, तेरे दिल पे भी मुहर पढ़ चुकी है, या दिल पे मुहर पढ़ने से क्या फरक पढ़ता है, तेरे को अब समझ ही नहीं आएगी यह बात, क्योंकि अल्ला एक बगेरत शक्स था, हुआ कुछ यहूं कि मुहम्मद को पता था कि लोग को मुहम्मद एक बेवकूफी और जाहिलाणा चीज़ hundred बता रहा है, तो मुहम्मद के पास क्या था? उभे तुम्हारी आँके अंदी हो गई है, तुम्हारे दिल पे मौरे लग गई है, तुम्हारे जिगर पे मौरे लग गई है, तुम्हारे偌 हैं है। अगर बंद होगा उसको कई साल लगेंगे और अगर सुरज बंद हो गया जमीन पे एबसलूट जीरो डिगरी सेंटिगरेड हो जाएगा एबसलूट जीरो का मतलब है जमीन पे कोई चीज नहीं चलेगी प्राबलम यह है कि अगर ऐसी चीज आती है तो आप बजारों में फिर नहीं रहे होंगे आपकी उटनियों के पेट में बचे नहीं होंगे जानवर नहीं होंगे गर आप सुरज को भंद हिए तो छोड़े अगर आप अपनी जमीन को मार्ज वले टमपरेचर पर ले जए शेट आप लिसन तो तड़ साइंस फरस्ट अगर आप लिसन तू अर्श और तू यहां पर एक गंदा के उस खुदा के बार बात तो पिर अल्ला को क्यों नहीं पता था इन तमाम चीजों का ये बता दें क्या नहीं पता था उसको तेरे से ज़्यादा है साइंस कौन ची कंप्लीट है यह हर दिन चेंज होती रहती है एक दो साइंस का ये पता चल जाता है तो बस हम एंथिस्ट बन जाएंगी तुझे लगता है कि भाई डाई बिलियन लोग बेवकुव है और बस तू ही अकलमन्द है यहां पर तेरे बिलियन नहीं है बेसिकली 1.8 बिलियन है नंबर 1 ठीक है नंबर 1 नंबर 2 1.8 बिलियन में आपके पास 0.5 बिलियन तो वैसे यह पॉस्टेट्स है इस वकर तो आप लोग 1.2 बिलियन से इस वकर ज्यादा नहीं है नंबर 1 नंबर 2 वो सारे बेवकुफ है और तुम लोग अकलमन्द है ना हाँ जी सर वो बेवकुफ नहीं है उन्हें पढ़ा नहीं है इसलाम को that's the problem जो जो लोग पढ़ते जा रहे हैं इसलाम को इसलाम चोड़ते आ रहे हैं जी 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 जो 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 इसलाम पढ़ते जा रहे हैं जी सर बिल्कु किसी ने कुछ देखा ही नहीं है बस ऐसी सारे पागल हो जो इसलाम है अरे भाई सुनो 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 मैं यहां पर भी प्रूफ कर पूरे कुरान को translation के साथ नहीं पूरूँगा, पूरा की पड़ा है जो बेतरी, यहीं से बात साबत करती मैंने, 1.2 बिलियन मुसल्मानों ने कुरान को तफसीर तो छोड़े, translation के साथ नहीं पड़ा, फिर आप मुझे कैसे कह सकते हो कि क्या वो पागल है, भाई वो पागल न मौलवियों से मसाजित में सुना बस वो सुना और तुम जो मुझे बता रहे हो कि 1.2 बिलियन लोग पागल हैं मैं कहता हूं नहीं वो पागल नहीं वो अनपड़ हैं तुम्हारी तरह तुम चाहे मास्टर्स डिग्री होल्डर हो चाहे पीएचडी तुमने की हो लेकिन कुरा और इसलाम को समझने के लिए पीएचडी की जरूरत नहीं है कुरान को ट्रासलेशन के साथ पढ़ना और उसकी तफसीर पढ़ने की जरूरत है तो आपको पता लागेगा कि इसलाम कितना बड़ा बेवकूफ जाहिलाना स्टूपिड इडियाटिक कल्ट है जो के एक बंदे मुहमद ने क्रियेट की जी हज़रत आपको जवाब मिल गए आपकी इस बाई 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 ऐसा नहीं होता हाफिज पता है तुझे कितने हैं दुन्या में जितने भी हाफिज हैं अभी वापस बैक स्टेज क्योंकि आप साथ करते आते हैं हाफिज अर्बी में क कुरान को पढ़ते हैं और हाफिजों को अंब का पता नहीं है कि उन्होंने ट्रांसलेशन में किया है येस्टेडे साहिल के चैनल पे एक हाफिज आया था और उस हाफिज को जब मैंने बोला कि यह वली सूरत और यह वली सूरत पढ़ो उसने अर्बी में पढ़ दी मैंने क इसका मतलब किया थो उसने का तो मैंने हिफस किया हुए है ट्रंसलेशन नहीं सीखी वी once again हाफिज करने का मतलब ही होता है कि जिस तरह तोते को एक लाइने रटा दी जाती है और तोता राटे के बोलना शुरू कर दिता है तोते को भी नहीं पता होता कि क्या इसका मतलब है ये सेम प्रॉब्लम हाफिज के साथ है जी हज़रत और इसे कुछ साथ नहीं होता है बहुत लोग नहीं पढ़ा है तो लाइक अब आपके साथ बात करूँ कि कुरान क्या कहता है और उसकी तफसीर क्या कहती है अच्छा हाँ बोले बोले आपका कुरान कहता है कि क्यामत के दिन जो हैना सूरज को बुझा दिया जाएगा और सितारे जो है वो जमीन पर गिरना शुरू हो जाएंगे आप इस चीज़ को मानते है जी मानतो ओके जब सितारे जमीन पर फॉल डाउन होना शुरू हो जाएंगे मुझे बताएं सितारे इतने बड़े बड़े हैं वो जमीन पे कैसे गिरेंगे भाई ये खुदा करेंगा ना उसके हाथ में कुछ भी कर सकते है वो इनसान को कुटा भी बना सकते है उस पे हम कैसे सावाल करेंगे एक सितारा जो होता है एक सितारा जो होता है वो हाथी की तरह होता है और जमीन चूंटी है अगर एक आती एक चूंटी पे गर जाए उसके बाद दूसरा आती चूंटी पे गर सकता है नहीं नहीं गर सकता है मुझे पता हैं फिर सितारे प्रूलर में अर्थ पे कैसे गरेंगे अब वो क्या पता है कि इन सितार उनकी बात करता है सितारे जो असमान पर उन्हीं की बात कर रहा है कोई और सितारे भी हैं साइंटिस्टिन ने क्या सारे सितारे डिसकावर किये हैं अरे भाई सितारे प्रूलर में जितने डिसकावर हो गए मिलियन्स उनका अर्थ के साथ कोई वो है ही नहीं तो existing उतने ही हैं जितने डिस्कावर हुए so Allah छोटे छोटे स्तारे ढूंडेगा और सिर्फ वो गिराएगा नहीं पता ना कुछ भी हो सकता है हमें क्या जो होगा तो होगा पिर अल्ला ने क्यों नहीं या लिखा जो जो हमें देखे हुआ है ना वही है बस ओके परफेक्ट अब अगर सूरज को इगरा देगा तो सूरज जो है वो जमीन से कितना बड़ा है आठ सो टाइम्स हाँ ओके एक सूरज इगरा देगा तो उसके बाद कभी सितारा गिर सकता जमीन पर क्या पता कितने मदरसा चाब लोग आ रहे हैं और आज सीरियसली स्पीकिंग फिर फिर जाओगा तो कहां पर सूरज जो ठीक है भई ठीक है भई तो ठीक है भई आप जीत गे दानिश साब आपको समय लेगी सारी बात मसलमान है आप करता है बाकी नाइंटी नाइन परसंट से ना मुझे साबत कर देंगे दुआए थे वेंदर सनने पुट आउट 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 और यह तो लिखा ही नहीं कि अर्थ पे जबना है तो लिखा है अज़र इंड वन दा स्टार्स फॉल डाउंट जी अज़रत मुझे से चुइंगा निगाल के बात करें कहां पर गिरेंगे क्या सितारे हवा में किसी चीज़ से लटके में जो गिर जाएंगे एक दम से अगर वो अर्थ पे नहीं गिर रहे हैंगे किसी गिर जाएंगे किसी तो वह या ला तेरा या सितारे आस्मान पर च्छत पे पंक है कितरा लटके में राइट नहीं एक ही जगा पर रहे हैं आस्मान एक ही जगा पर उके सतारे आस्मान पर एक ही जगा पर लटके में किसी चीज से और क्यामत के दिन वह ली रस्ची तोड़ दी जाएगी और वह गिर जाएंगे करेक्ट हाँ इसे क्या था उसे कैसे इसलाम साबस होता है यह तो मतलब यार बेसिक सी बात है कयामत का झार किया है कि सूरज-उरज को गिराया जाएगा इसको गिराया जाएगा तो घटाने कुछ डीडियल में घुसरे यह यह एकर छोटी बाते होती न तो इस वकत मुस्लमान जो है जब डरते हैं अल्ला की कियामत के दिन से तो वो ना डरते हैं यह चोटी बाते नहीं हैं इस वरी इंपोर्टन फिंग्स और हमारे पास जितने भी मुसलमान आते हैं जब वो इसलाम को आलमस्ट छोड़ चुके होते हैं तो उनके पास जो फाइनल डर होता है वो इस कियामत का होता है जो कि किसी भी तरीके से साइन्टिफिकली मैथमेटिक और पांच्वी जमात की साइन्स के मताबिक फिट नहीं बैठती हैं किसी लाजिक पर फिट नहीं बैठती हैं यह चोटी बाते नहीं है चोटी बाते नहीं है जब तुम्हारे पास इनका जवाब नहीं है इसलिए तुम्हारे लिए चोटी चोटी बाते यह चोटी चोटी तो ये बहुत बड़ी बात हैं, अब बोलो. उस वकत देखा नहीं जाएगा, तो ये बाते बताई हैं, इसमें अल्ला आगी क्या कहता है? सुनो. इसमें अल्ला कहता है, उस वकत पहाड उड़ना शुरू हो जाएंगे. और उस वकत जो प्रेगनेंट कैमल्स हैं, उनको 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 अनटेंड़ छोड़ दिया जाएगा. अगर सितारे जमीन पे गिर चुके हैं, जो कि सितारे नहीं गिर सकते हैं, कि सितारा गिरेगा, तो जमीन तबाव हो जाएगी. अगर सूरज बुजा दिया जा चुका है, तो जो तुम्हारे कैमल्स हैं, जिनके अंदर जो प्रेगनेंट कैमल्स हैं, उनके वो उन प्रेगन इन प्रेगनेट कैमल की टेंचन की नहीं होगी एक्स्की लाट फ सब्सक्ति जो भी वह जो बी लाइफ स्टॉक वो ऐसी चडरा होगा हूँ कि एक कैमल छोड़ इनसान ही नहीं होंगे तो कैमल की टेंशन की होगी तो फिर से वही बाद करें स्टार्स बड़े होंगे बाई जा यार जाओ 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 मिस्टर आमिर वेलकम मुस्नम को भी को व्लॉक कर दूंगा मैं मिस्टर टॉक्सिक बीट्स रिमूव यरसल्फ अलो अलो अरम भी जी तो आप क्या रहते कि अल्ला मसला बै जमीन पर सूरज को नहीं किरा सकते हैं तो अल्ला ने एक जगा ये भी फरमाया है कि जब क्यामात दूसरी जमी कर देगा आसमान बदल लेगे दिखाएं सर कुरान के आयत दिखाएं बाए मैं भी मुबाइल से हूं अभी मेरे बास लेप्टोप को भी देखें और मैंने पूरी कुरान को दर्जुम जौब